नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल संजू इन्फॉर्मर में। एयरटेल यूजर्स को झटका, भारती airtel ने प्रीपेड मोबाइल प्लान के टेरिफ में 25 प्रतिशत इजाफा किया है। नई दरें 26 नवंबर से लागू। airtel ने अपने प्रीपेड प्लान पर टेरिफ दरों में 25 प्रतिशत की बढ़ोतरी करने का ऐलान किया है। नई टेरिफ दरें 26 नवंबर से लागू होगी। इससे पहले कंपनी ने जुलाई में पोस्टपेड प्लान की कीमतों में इजाफा किया था। इसके बाद airtel के 28 दिन वाले प्रीपेड प्लान जिनकी कीमत अभी सेवेंटी नाइन रुपये है, वो अब निन्यानवे रुपये का हो जाएगा। आपको बता दें कि एक सौ उनपचास रुपये की जगह अब वन सेवेंटी नाइन रुपये का खर्चा करना पड़ेगा। airtel ने क्यों महंगे किए प्लान? भारती airtel ने कहा कि एक अच्छे और स्वस्थ बिजनेस मॉडल के लिए दरें बढ़ाना जरूरी है। कंपनी ने आगे कहा कि एवरेज वैल्यू पर यूजर दो सौ रुपये होना चाहिए और फिर इसे बढ़ाकर तीन सौ रुपये पहुंचा देना चाहिए ताकि कंपनियों को निवेश की पूंजी पर सही रिटर्न मिल सके। जियो और वोडाफोन भी बढ़ा सकते हैं प्लान। इन प्रीपेड प्लान की नई कीमत 26 नवंबर से शुरू हो जाएगी। जियो और वोडाफोन ने अभी प्राइस हाइक की घोषणा नहीं की है। हालांकि माना जा रहा है कि airtel के कीमत बढ़ने के बाद अब ये कंपनियां जल्द अपने प्रीपेड प्लान की कीमत को भी बढ़ा सकती हैं। जियो से 50 प्रतिशत तक महंगे हो जाएंगे airtel प्लान। इस बढ़ोतरी के बाद airtel के प्रीपेड प्लान जियो की तुलना में तीस से पचास प्रतिशत तक महंगे हो गए। जियो का दो जीबी और अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी वाला प्लान एक सौ उनतीस रुपए का है, जबकि airtel की इस प्लान की कीमत वन सेवेंटी नाइन रुपए हो गए हैं। इसी तरह जियो का एक पॉइंट पाँच जीबी वाला चौरासी दिन वैलिडिटी वाला प्लान पाँच सौ पचपन रुपए है, जबकि airtel के ग्राहकों को इसके लिए सात सौ उन्नीस रुपए चुकाने होंगे। कंपनी के शेयर तक उछाल। भारती airtel के शेयरों में आज के शुरुआत कारोबार में पाँच प्रतिशत के उछाल के साथ अपना बावन वीक का हाई छू लिया है, जो सात सौ उनपचास पॉइंट पंद्रह रुपए पर स्थित है। कंपनी ने अपने प्रीपेड कस्टमर के मोबाइल टेरिफ में बढ़ोतरी की है, जिसका असर इस शेयर पर देखने को मिला है।
धन्यवाद। कंटेंट अगर पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना और साइड में देखो बेल आइकन भी है, उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना ताकि हमारी नोटिफिकेशन आपको मिल सके।